तो काईज वेलकम टू डिली फूटबॉल मैडनस और काफी ज्यादा क्रेजी न्यूज चल रही है बन बै वन करके जो हम सारी डिसकेशन करते हैं रियाल मडिट की भी है बार्सा की भी है एक विनीशियस ने क्या कुछ फैंस को जेल बेट जा उसको पर भी हम डिसकेशन वे बहुत सा इशू से सिंपल सा मैसेज है मेरे पाकिस्तान फूटबॉल फैंस को इड वस अ मेरेकल कि आप इस राउंड के अंदर अलड़ी खेल रहे थे लेकिन इसके पॉजिटिव क्या निकले हैं ठीक है ठीक है मैंचीनी जैसा मैनेजर यह कह रहा है कि पाकिस्तान ने पाकिस्तान ने इंप्रूफ किया डिफेंसिवली ओविसली गोल स्कूर करना वो वक्त के साथ आता है और वेंचुली आएगा राइट मैंचीनी जैसे मैनेजर ने यह कहा कि पहली लेग में सेकिंड लेग में पाकिस्तान जो है वो बेतर खेली है तो यह एक इससे सीखना चाहिए और इसको आगे डिवेल्पमेंट की तरफ लिखे जाना चाहिए लीग बनानी चाहिए कॉंस्टेंटीन को पावर दिनी चाहिए और पॉलिटेक्स को दूर गना चाहिए तो यह सिंपल सा मैसेज है अगर आप इसको पर बिल्डप करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा लेकिन अगर आप इस उपर्जुनिटी को जाने देंगे तो ओविसली फ्यूचर भी वैसा होगा जैसा पास्ट है अब आ जाते हैं इंडिया करतर वर्सिस इंडिया इंडिया वन-जिरो लीड कर रही थी उसके बाद तरी इस एपसलूटली नो डाउट इंडिया के साथ रॉबरी हुई है जो है आउट साइड और यहां पर रेफरीज की बहुत बड़ी मिस्टेक है और नेक्स राउंड में नहीं जा पाई इंडिया अब पता नहीं देखें मैच के अंदर क्या होता क्या मैच ड्रॉव हो जाता या कतर फिर भी कमबैक कर लेती लेकिन वह बाद की बात है कि ऐसा खेल रही थी इंडिया कैसा खेल रही थी लेकिन उस मोंट के अंदर देखें कभी के हो इंडिया बड़ बहुत बड़ा वी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकिए उनकी लीग के अंदर आप जाके देखें आप फॉर एक्जेंपल अभी फुटबॉल नैशनल टीम के उपर बात करें तो भाई इस तरह की नहीं होने चाहिए बहुत बड़ी रॉबरी है यह और आइकन अंडर्स्टैंड कि इंडियन फुटबॉल फैंस क्या फील कर रहे होंगे इस तैंड की उपर विकॉज एक गोल्डन ऑपर्चुनिटी थी नेक्स राउंड में फॉर फॉर्स टाइम जाने की राइट लेकिन हव पर हाथ रखके इंडियन फुटबॉल फैंस से बात करना देखें अगर आप नेक्स राउंड में चले आते ना तो इगह और स्टिमाज जो है वह सर्वाइव कर जाते चीक है और शायद यह स्टोरी जो है वह इसी तरह कंटिन्यू होती देखें पाक जो इंडिया है दे वर साथ आपने golden opportunity मेंच की ओ हो होम कुवेट के साथ golden opportunity मेंच की तो 9 matches के अंदर एक win है अगर आप qualify कर भी जाते तो मतलब क्या निकल जाता फिर होता पता किछ आगर आप qualify कर जाते तो आप history में सबसे पहले पहली दखा अगर आप next round में चले जाते इंगोश्ट मैच जो है वो और इंडिया के अंदर जितना फुटबॉल खेली जा रही हो जितना काम हो रहा इतना इतने इस कंट्रीज में नहीं हो रहा तो सब चीजें छोप जाती है तो I know you are disappointed लेकिन अगर आप दिल पे हाथ रखके कहें ना तो जिस तरह जिस तरह इंडिया को qualify करना चाहिए था इंडि आप थोड़ी सी रियाल मेंटे इन्यूज के उपर बात कर लेते हैं देखें यार एक न्यूज आई है और बड़ी अच्छी न्यूज है मेरे साब से देखें रेसिजम एक बहुत इंपोर्टन टॉपिक है आपको प्लियर पसंद हो या नहों आप वनीशियस आपको पसंद हो ना हो लेकिन लेकिन रेसिजम इस आंसर टू नथिंग राइट आपको पसंद नहीं आ रहा प्लियर आप प्रेटरसाइज करें जो भी बोलना आप सबका हग है बट नो टू रेसिजम और हिस्पैनिश फुटबॉल हिस्ट्री में पहली दफा ऐसा हुआ है कि रेसिजम की गया था विलेंशिया फैंस की तरफ से और यहां पर उनको सजा मिली है और दो साल तक वो कोई फुटबॉल मैच भी नहीं देख पाएंगे वहां उसका भी बैन है और फाइन भी लगे है तो आई एम रिली हैपी विद इस न्यूस देखें भाई जितना मर्जी आपको प्ल सबंद नाओ हो लेकिन देर शुटी नॉस ब्रहु दुनिया में होनी जाहिए जहा اór रेसिज्म हो ऑफ्लिसे रियाल मेडेट की दोसरी न्यूज के पर आयाते हैं जुलियन अलवरेज की न्यूज आरी है इस समर के लिए नहीं नेक्स समर के लिए देखें जुलियन अलवरेज अंसेटल तु है उन्होंने अपनी एक स्टेट्मेंट भी दी थी और वो ये बास सोच तो रही है कि भाई उनको प्लेंग टाइम मिले ना मिले लेट्स सी वाट हैपन इस तरह कि उन्होंने बात किया अब PSG भी इंटरस्टेट होगी और रियाल मेडेट भी इंटरस्टेट हो सकती है बट रियाल मेडेट उनको खिलाएगी कि दर भाई रियाल मेडेट का मुझे समझ नहीं लग रही कि रियाल मेडेट का क्या सीन है लेकिन एक सीन के अंदर समल लग सकती है क्योंकि देखें विनिशियस की अभी अभी थोड़ी देर पहले न्यूस आई है कि PSG इंटरस्टेट है विनिशियस में लेकिन इन केस अगर विनिशियस पर एक समर मूव करते हैं फ्रॉम रियाल मेडेट देन ओविसली इट माइड भी के अप जुनियर अलवरेस को लेके हैं तो बिशियस की तीम है यह विनिशियस की रियाल मेडेट है तो नहीं बनाती है और विनिशियस की न्यूस आ रही है तो जो के भी बिलकुल भी सेंस नहीं बनाती है एक साल बाद भी I don't see Vinicius leaving Real Madrid but football है कुछ भी हो सकता है हमने कैजमिरों का भी नहीं सोचा था थ्रीपीड के बाद तो कुछ भी हो सकता है जब वो चले गए लियो मैसी का भी नहीं सोचा था कि वो सीजन जाएंगे तो football में कुछ भी हो सकता है अलफंसो डेवीज और फर्ले। मेंडी की नियूज है अब ही अलकेल की नियूज है यह फर्लेंड मेंडी की कॉंटरेक्स स्टेशन के कुछ इशूस चल रही है अगर पता नहीं वो क्या होता है च्छ नहीं होता उसकी उपर चीज डेपेंड करती है कभी Davis की news आती है कि भाई they are very close I think Ferland Mendy के उपर depend करेगा और Real Madrid के उपर depend करेगा अगर Ferland Mendy जो है वो contact stand नहीं करते है तो definitely Real Madrid जो है वो Davis के उपर जाएगी और टगड़ा जाएगी फिर ठीक है अभी तो यह है न कि Ferland Mendy है कमा विंगा भी पर खेल लेते हैं तो अगर आ जाता है हमारी टर्म के उपर डेवीज तो अच्छी वात नहीं तो नहीं तो नहीं लेकिन डेवीज एक अच्छी ऑपर्शनेटी है रियाल मेडेट के लिए विकॉज अगर उन्हें इस्टेंड करती है उनकी टेबल पर पड़ावा तो फिर तो क्या डिसकस कर रहे थे अब यह तो वक्ती बताएगा आपको पता है मैंने पिछली वीडियो में इसलिए बार्सा को और भी स्टेंड करते हैं अच्छा एंचलर के केस में यह भी न्यूज आ रही है कि मैं यह चीज मैंसे करते हैं कि अंसुफाटी डील के इंडर इंकूड हो सकते हैं अगर बार्सा फ्रीम पॉंग ला रही है और आंसुफाटी दूसरी सेट पर जा रहे हैं आई वूड टेक डट ब अब डीम के ऊपर हम वापस आते हैं और वोंके यूरू जो हैं वो मिस हो जाएंगे नेधर लेंड के साथ और ऑबिसली रोनल्ड कुमन अपना गुसा निकाल रहे हैं बार्सा के साथ उन्होंने बड़ा गुसा किया कि उनको खलाया गया तो भाई खलाए ना बार्सा तो क् कोई प्लेयर नहीं है हमने क्या करना है और ठीक है हम तो लमीन इमाल 16 16 17 17 साल के लड़कों को खिला रहे हैं क्यों क्या करें भाई खुद भी तो आप खिलाते रहते थे हर किसी को तो खैर फ्रेंकी डियोंग की ना यह जो इंजरी की निउस ने बड़ी खराब और बड़े गरड़ टाइम पे आई है उसकी रीजन में आपको जल्दी से एक्स्प्लेइन कर देता हूं देखिए फ्रेंकी का कॉंटेक्स टेंड होना है या तो उन्होंने कॉंटेक्स टेंड करना है जो कि उनकी टेवल के उपर पड़ा है या बार्सा ने उनको मार्केट पे डालना ह है ठीक है मार्केट पे डले में है यह जो न्यूज आ रही ने दुरदर की यह सिर्ट कनेक्टेड है वो मार्केट के उपर डले में है और उनके उपर प्रेशर है अब जब यह अच्छी न्यूज है कि उन्होंने पुल आउट कर लिया और वो जबरदस्ती योरो जनी कहलें करें यई बार्सा के लिए अगर क्लब ने लेख धर तो बहुत बड़ा इशु है बार्सा के लिए तो बार्सा सुलूशन सरेंथ City को साइν करना है और अगर अगधर मैने बता दिया है पलाश्यो सिंघिय्ext करना गरें ऑन पालाश्योश्हाों यह सब प्लेयर्स उनाना की भी कहीं है वो न्यूज आती है लेकिन अब बहुत जादा न्यूज नहीं आ रही यह सब प्लेयर्स शॉट लिस्टेड है अब डिपेंड करता है अगर फ्रेंकी स्टेक करते हैं तो सिर्फ एक प्लेयर आएगा वो मेरे असाफ से तो किमिक होना च की बहुत बड़ी इंजरी नहीं है तो लेट सी के बार्सा क्या करती है लेकिन अभी तक यही न्यूज है अपना ओपीडियन दें रिगार्डिंग इवरीफिंग इने कमेंट सेक्शन लाइक कर दीगा सबसाइब कर पर मिलतें नेक्स वीडियो में सब्सक्राइब